घर सोप्स जो आज इतने वायरल हुए हैं, ये क्लेम करते हैं कि ये आपकी स्किन से टैनिंग को रिड्यूस करते हैं, स्किन टोन को इवन करते हैं और स्किन को ब्राइटन अप करते हैं। इनका एक दो सौ रुपए का सोप है टैनिंग को रिड्यूस करने के लिए, एक दो सौ रुपए का सोप है पिगमेंटेशन को रिड्यूस करने के लिए। इनके हिसाब से इनके सोप्स महँगे हैं क्योंकि इसमें ये नेचुरल इंग्रेडिएंट्स यूज करते हैं। गाइज ये वही नेचुरल इंग्रेडिएंट्स है जो आपके घर में मौजूद है, आपके किचन में मौजूद है। मैं आज आपके साथ में एक ऐसा घरेलू सोप शेयर कर रही हूँ, ये भी घर सोप ही है जो आप अपने घर में बना सकते हो। 500, 400, 200 नहीं, यही घर सोप अगर आप घर में बनाओगे सिर्फ बीस रुपए के अंदर आप ये घर सोप बना सकते हो। अलग अलग सोप्स की आपको ज़रूरत नहीं, ये एक ही सोप आपकी स्किन से टैनिंग को भी रिड्यूस करेगा, स्किन के आपके पिगमेंटेशंस, डार्क स्पॉट्स को रिड्यूस करेगा, आपकी स्किन टोन को ये इवन आउट करेगा, स्किन टोन को ये लाइटन करेगा, आपके कॉम्प्लेक्शन को ये ब्राइटन अप करेगा, स्किन में नेचुरल ग्लो और निखार पैदा करेगा। Welcome to my channel guys, मैं हूँ राबिया। ये वायरल घर सोप को बनाने के लिए उन्होंने यूज किया है गोट मिल्क का। आप यहाँ पे गोट मिल्क का जो सोप बेस होता है वो यूज़ कर सकते हो। अगर आपके पास ये नहीं है गाइस तो मार्केट में लिटरली जो भी सोप है आप उसको as a soap base use कर सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि गोट मिल्क का ही यूज़ किया जाए, क्योंकि हमारे इस घर सोप में हम जो इंग्रेडिएंट्स डालने वाले हैं वो ये गोट मिल्क से भी कहीं ज़्यादा फायदेमंद होंगे। जो भी आप सोप बेस यूज़ कर रहे हो, तकरीबन 100 ग्राम आप क्वांटिटी लेंगे, उसको इस तरह से क्यूब्स में कट करेंगे, उसको एक पैन में, एक बर्तन में डालेंगे, गैस पे इसको रखेंगे एकदम धीमी आंच पे, जितनी धीमी आंच हो सके उतनी धीमी आंच पे रख के इसको डायरेक्टली रख के मेल्ट कर लेंगे। जैसे ही आपका सोप बेस मेल्ट हो जाएगा उसको गैस से निकालेंगे। अब जो इंग्रेडिएंट्स मैं आपको बता रही हूँ उसको ध्यान से सुने, इसमें क्या-क्या डालना है। जो ये मैजिक Ghar Soap है इसमें सिर्फ दो ही इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं, चंदन और केसर, और इसकी कीमत है दो सौ रुपये। यहाँ पे हम चंदन तो डालेंगे ही, उसके साथ हमारे घर के दूसरे ऐसे नेचुरल इंग्रेडिएंट्स डालेंगे जो हमारी स्किन की प्रॉब्लम्स को ट्रीट करते हैं। जैसे चंदन के बाद आप इसमें डालेंगे चावल यानी कि राइस फ्लावर। यह है गाइस स्किन वाइटनिंग और ब्राइटनिंग एजेंट। इसमें होता है भरपूर कोजिक एसिड जो आपकी स्किन को वाइटन भी करता है, टैनिंग को रिड्यूस करता है और स्किन से पिगमेंटेशंस को रिड्यूस करता है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे कुछ स्ट्रैंड्स केसर की। अगर आपके पास केसर ना हो तो डेफिनेटली आप इसके जगह पे सिर्फ और सिर्फ हल्दी पाउडर डाल सकते हो। ये दोनों में इतने ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट है, इतनी ज़्यादा एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ है कि ये स्किन वाइटनिंग में यूज़ की जाती है, पिगमेंटेशंस को फेड करने में, लाइटन करने में यूज़ किया जाता है। दोनों ही आपके कॉम्प्लेक्शन को इवन करते हैं, दोनों ही डार्क स्पॉट्स को, पैचेस को रिड्यूस करते हैं, स्किन टोन को ब्राइटन अप करते हैं। इसके बाद जो चीज़ मैं आपको रिकमेंड करूंगी कि आप इसमें डालें कॉफ़ी पाउडर। जब ये चीज़ आप ये सारे नेचुरल इंग्रेडिएंट्स के साथ मिक्स करते हो गाइस, इसका कॉम्बिनेशन ही बहुत अलग हो जाता है। ये नेचुरल डी टैनिंग फॉर्मूला बन जाता है आपकी स्किन के लिए, जो आपकी स्किन के सारे टैनिंग को रिड्यूस करके स्किन टोन को ब्राइटन अप करता है। इसके बाद इसमें डाले दो चम्मच भर के लेमन जूस की, जिसका विटामिन सी, जिसका सिट्रिक एसिड हमारी स्किन को नेचुरली ब्लीच करने में, डिस्कलरेशन को रिड्यूस करने में और स्किन टोन को ब्राइटन अप करने में हेल्प करेगा। इसके बाद इसमें डाले तकरीबन दो छोटे चम्मच कोकोनट ऑयल यानी कि नारियल के तेल की। अब इस चीज को आप अगेन गैस पे रखें, धीमी आंच पे ही रखें और इसको अच्छी तरीके से मिक्स करें, मिक्स करें, मिक्स करें। जब ये सारे इंग्रेडिएंट्स आपस में अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएंगे तो ये रेडी हो गया आपका Ghar Soap गाइस। अब एक सोप मोल्ड लीजिए और ये जो मैजिकल सोप आपने घर में बनाया है आप सोप मोल्ड में डालें अच्छी तरीके से और इसको आप फ्रीजर में या फ्रिज में सेट होने के लिए रखें। इसको आप रूम टेम्परेचर पे भी सेट होने के लिए रख सकते हो। जब ये अच्छी तरीके से सेट हो जाएगा तो आपका मैजिकल Ghar Soap घर में आपके बन के रेडी है। आप इसको फेस पे, बॉडी पे, कहीं पे भी यूज कर सकते हो। बस थोड़ा सा पानी लेके अपने फेस को गीला करें और इस सोप को लेके अच्छी तरीके से अपने फेस में रब करें। गाइस बिलीव मी, ये एक से दो यूज में आपकी टैनिंग को 50% तक रिड्यूस कर सकता है। Ghar Soap जबकि आप यूज करोगे वो क्लेम करते हैं कि 25 टू 30 डेज के बाद में आपको रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि उसमें इंग्रेडिएंट्स ही उन्होंने सिर्फ चंदन और केसर यूज किया है। यहाँ पे हमने चंदन केसर के साथ हमने यहाँ पे हल्दी यूज की है, हमने यहाँ पे कॉफी यूज की है, हमने यहाँ पे राइस फ्लावर यूज किया है, हमने कोकोनट ऑयल यूज किया है। ये सारी चीजें गाइस हेल्प करती है आपकी स्किन से मेलानिन को रिड्यूस करने के लिए, जिससे आपकी टैनिंग इंस्टेंटली रिड्यूस होती है। रेगुलर बेसिस पे इसको यूज करें। अगर आपको बहुत ज्यादा जिद्दी टैन है, जिद्दी डार्क स्पॉट्स है, पिगमेंटेशन है, बस उसको लेके अपनी स्किन में अच्छी तरीके से रब करें। दिन में एटलीस्ट दो से तीन बार इसको यूज करने की कोशिश करें। जितना अच्छे से आप इसको अपनी स्किन में रब करोगे, ये आपकी स्किन का जो मेलानिन है उसको रिड्यूस करते जाएगा, जिससे आपकी टैनिंग रिमूव होते जाएगी, जिससे आपकी डार्कनेस रिड्यूस होते जाएगी, जिससे आपकी डलनेस रिड्यूस होगी, जिससे आपकी स्किन, आपका जो कॉम्प्लेक्शन है वो निखरने लगेगा, स्किन टोन आपकी लाइटन होने लगेगी, कॉम्प्लेक्शन आपका ब्राइटन अप होने लगेगा। स्किन टोन अगर आपके कहीं पे अनइवन है तो उसको इवन करने के लिए बहुत ही अच्छा सोप है। इस साल की गर्मी ने न सिर्फ हमें बेहाल किया है बल्कि हमारी स्किन को भी बहुत ज़्यादा डैमेज किया है। ये डैमेज, ये टैनिंग, ये कालापन, ये डार्कनेस को दूर करने के लिए ये बहुत ही अच्छा सोप है। जिद्दी स्टबन जो पिगमेंटेशन होगी, डार्क स्पॉट्स हो गए, एक्ने के मार्क्स होंगे, ये उसको तक रिड्यूस कर देगा। आपके रंग को अगर आप निखारना चाहते हो, नेचुरल ग्लो पाना चाहते हो आपकी स्किन में, ये वो सोप है जिसको आप बस दिन में दो बार अपने फेस को वॉश करने के लिए यूज करें। को आप अपने चेहरे पे, अपने हाथों पे, अपने पैरों पे, अपने कोई भी डार्क बॉडी पार्ट जैसे कि आपके डार्क अंडरआर्म्स, आपकी डार्क नेक या फिर आपके डार्क प्राइवेट पार्ट्स पे भी आप इसको यूज कर सकते हो। और इतना ही नहीं, ये सोप आपकी स्किन को ड्राई बिल्कुल नहीं करेगा, मॉइस्चराइज करेगा, आपकी स्किन को ये एक्सफोलिएट करेगा, स्किन को आपकी सॉफ्ट बनाएगा। दो सौ रुपए का एक सोप टैनिंग को रिड्यूस करता है, दो सौ रुपए का एक सोप आपके पिगमेंटेशन को रिड्यूस करता है। घर में बनाया ये बीस रुपए का सोप आपकी टैनिंग को भी रिड्यूस करता है, डार्क स्पॉट्स पिगमेंटेशन को भी रिड्यूस करता है, स्किन टोन को इवन करता है, लाइटन करता है, ब्राइटन करता है, स्किन में नेचुरल ग्लो पैदा करता है। तो थोड़ा सा दिमाग लगाओ और इस Ghar Soap को घर में बना के यूज करो, और थोड़ा सा दिमाग लगाओ और इस चैनल को सब्सक्राइब करो और थोड़ा सा अपना प्यार दिखाओ और इस वीडियो को लाइक करो। ये सोप को लॉन्ग टाइम तक प्रिजर्व करने के लिए आप इसको छोटे-छोटे क्यूब्स में कट करके यूज करें। एक क्यूब की साइज आप उतनी ही रखें जो आप दो से तीन दिन में यूज करके खत्म कर सके। बाकी सारा जो सोप है आप उसको फ्रिज में स्टोर करके रखेंगे। जैसे ही आपका एक क्यूब खत्म होगा आप दूसरा क्यूब निकाल के उसको यूज करेंगे। इस तरह से आप इस सोप को तकरीबन सिक्स मंथ्स के लिए स्टोर करके रख सकते हो। सो बस गाइज आज के लिए इतना ही। अगर आपके पास और भी कोई क्वेरीज है जिसके जवाब आप जानना चाहते हो, कोई चीज़ है जो आप घर में बनाना चाहते हो, तो वो नीचे कमेंट करके बताएं। इसके ऊपर मुझे कमेंट आया था इसलिए मैंने ये वीडियो आपके साथ में शेयर किया है। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आया है और आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद भी होगा। लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपके प्यारे एक्सपीरियंस जो कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। मैं राबिया फिलहाल के लिए साइनिंग ऑफ, मिलूंगी मेरे अगले वीडियो में। तब तक के लिए take care, love you, bye bye.